हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम सीखेंगे कि ASP.NET MVC में WebClient का इस्तेमाल कैसे करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक JSON फाइल दिखा रहा हूँ। ये JSON फाइल मैंने गिटहब के एपीआई पर अपलोड कर रखी है और वहाँ से हम WebClient का इस्तेमाल करके इसे डाउनलोड करेंगे। तो चलिए अब चलते हैं सोल्यूशन एक्सप्लोरर की ओर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंट्रोलर्स फोल्डर में ऑलरेडी एक कंट्रोलर मौजूद है। मैंने कंट्रोलर पहले से ऐड कर दिया था। तो चलिए कंट्रोलर को ओपन करते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो पर आर्टिकल ऑलरेडी मैंने पोस्ट कर दिया है, आप उसे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक के ज़रिए जाकर चेक कर सकते हैं। साथ साथ वहाँ पर आपको सोर्स कोड की डाउनलोड लिंक भी मिल जाएगी और यदि आपको इस ट्यूटोरियल के रिलेटेड कोई डाउट है तो आप हमें फोरम पर पूछ सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम एक नेम स्पेस ऐड करेंगे सिस्टम डॉट नेट। इसका इस्तेमाल WebClient class के लिए किया जाता है। अब हम चलते हैं हमारे एक्शन मेथड के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं एक्सपेक्ट हंड्रेड कंटिन्यू फ्लैग को सेट कर रहा हूँ, जो सर्विस पॉइंट मैनेजर Class को बिलोंग करता है। इस फ्लैग के ज़रिए हम बैंडविड्थ बचा सकते हैं। इसका मतलब ये होता है कि जब तक expect hundred continue flag server से रिटर्न नहीं होगा तब तक डेटा नहीं भेजा जाएगा। यानी सबसे पहले ऑथेंटिकेशन हेडर्स भेजे जाएंगे और अगर ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल है तभी ही server expect hundred continue flag return करेगा और हमारा डेटा सेंड किया जाएगा। उसके बाद वाला फ्लैग है सिक्योरिटी प्रोटोकॉल। यहाँ पर मैं T L S one point two set कर रहा हूँ। अब यहाँ पर T L S one point two इस्तेमाल करना है, वन पॉइंट ज़ीरो इस्तेमाल करना है या एस एस एल थ्री इस्तेमाल करना है, ये टोटली डिपेंड करता है कि आपका सर्वर किस तरह का सिक्योरिटी प्रोटोकॉल इस्तेमाल कर रहा है। आपको सर्वर के हिसाब से ही यहाँ पर सेट करना होगा। आप सभी से निवेदन है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। आगे आप देख सकते हैं मैंने WebClient class का एक ऑब्जेक्ट बनाया है और WebClient class के DownloadString method का इस्तेमाल कर कर मैं उसे यूआरएल पास कर रहा हूँ, जो कि गिटहब के एपीआई का यूआरएल है, जहाँ पर मेरी JSON होस्टेड है। और ये जो DownloadString method है ये एक स्ट्रिंग वैल्यू रिटर्न करेगा, जिसे मैंने एक वेरिएबल जिसका नाम JSON है उसमें रिसीव किया है। अब क्योंकि यहाँ पर मुझे स्ट्रिंग वैल्यू रिटर्न करना है तो इसलिए मैं व्यू को रिटर्न करने की बजाय यहाँ पर कंटेंट फंक्शन को कॉल कर कर उस JSON ऑब्जेक्ट को रिटर्न कर दूंगा। यहाँ पर कंटेंट फंक्शन इस डेटा को प्रिंट कर देगा। ये बहुत कुछ सिमिलर है रिस्पॉन्स डॉट राइट जो कि ASP.NET web forms में इस्तेमाल होता है उसी की तरह। इसी के साथ हमारी प्रोग्रामिंग कंप्लीट होती है। तो चलिए अब हम हमारे कोड को रन कर कर चेक करते हैं।
आप देख सकते हैं हमारे प्रोग्राम ने JSON को एपीआई से रीड कर कर यहाँ पर प्रिंट किया है। तो इसी के साथ हम Video के अंत में आते हैं। आज हमने सीखा कि किस तरह WebClient class का इस्तेमाल ASP.NET MVC में किया जाता है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया Video देखने के लिए। प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जल्दी मिलेंगे अगले Video में।